इधर जब भगवान राधा रुक्मन को रथ में लेकर के चले तो राधा रुक्मन कहती है प्रभू इतनी क्या जल्दी है थोड़ा धीमा हाग को रथ को थोड़ा धीरे हाग को गर भगवान कहते है नहीं राधा रुक्मन अब समय नहीं है धीरे हागने का और पहले भगवान सीधे जुनागर पहुंचते हैं जैसे ही जुनागर पहुंचे तो भगवान ने पता पूछा कि आरे पानी की पिणिहारियों ये नरसी महता का घर कुन सा है पानी की पिणिहारियों ने का महराज आप कहां से आये हो आपका रूप और ये इतना सामान कहा जा रहा है भगवान ने का अरे मैं नर्सी महता के लिए माहरा लाया हूँ और नर्सी महता के लिए जा रहा हूँ अब गाओं वाली जो ओरते थी उन्होंने का माराज माने भी लारे ले चलो मैं भी मायरो देखा मायरा में चाला भगवान की ओ नरसी जी जब हाथ जोड़ जोड़ करके बुला रहे थे कि चलो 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 जब तो नहीं चल रहे थे और अब गाड़ी ने देखन लाड़ी का पग उठ रहे हैं भगवान ने भी एक बंदे को जुनागर से साथ नहीं लिया और सीधे रत हाकते हुए भगवान अंजानगर की और प्रस्थान कर लेते हैं इधर जैसे ही भगवान तेज रत हाकने लगे तो राधा रुपमन करती है प्रभू धीरे हाको धीरे हाको अरे हमारी रख में तूड जाएगी क्या काती है रादा रुत्मन अरे चार पयारो रथडो बनायो अरे चार पयारो रख में तूड जाएगी क्या काती है अरे चार पयारो रख में तूड जाएगी क्यायो अजाए मैं आडि आएगिन कर दो, औरो स से पर दो झात शींटो औरो और अपकार पर शा कर दो कि प्रकार इत। ? आरत्ल Begin रगे कि याएप्ठी ताइसे वरी पर शायता sa अपार आता सीš ताउता आनननन वरी अभरी पोझ कोणे दिख भुद्ध मैं अलत तक्राइब कर समयन लना वीगोर्ण। उस्वज़ाबिक गरॉदा भी घरजाइब nessa केर स жд कर ढल सक ओकूम्मुत हरां बढ़ा हादी हरां लघास्य मदमनों ऐन में वारादी राधा दूरी अज्जान नगर में भगवान ने रत को आकर के रोका और फिर भगवान वोई विज्यापन सेंटर पानी की पनिहाजियों से पूछते हैं कि ये श्री रंग जी का मकान कौन सा है कौन सी श्री रंग जी की हवेली है पानी की पिनिहारियां बताती है महराज ये सामने महल है श्री रंग जी के और जो सामने महल बताए तो भगवान इधर अंजान नगर में महलों की तरफ बढ़ ही रहे थे और इधर जब व्याव का समय नजदिक आया तो नानी भई से फिर सारे घरबार वाले लड़ने लगे नानी भई को आया करो नानी भई ने तो जलका कलश लिया और सरोवर की तीर चली गई नानी भई सरोवर की तीर पर खड़ी खड़ी विलाब कर रही है किनों में रो रही है कम मेरा बीरा आएगा मैरा भाई आएगा और रोती रोती जब नानी भाई विलाब करती है सावरिया को याद करती है क्या काती है नानी भाई हुमें तो सरवर पाणी डे चाली है मार हुमें तो सरवर पाणी डे चाली है कि में वालत तो सरवर पालत कि में वालत तो सरवर पाणी डे चाली है तो सरवर पालत कि तुभ अमरता आदि आए चाली है नानी बागर कर रही है और रोती रोती जब विलाब करते करते नानी बागर की तीर पर गई तो क्या विचार कर रही है तो क्या विचार कर रही है क्या विलाब Πाई जा विलाब कर रही है तो क्या विलाब कर रहार कर रही है तो sıkई चुमाके लगया लग्षी सहिता मर्गदायो किरीतों हो उफ कर दन्क के सिता मर्गदायो किरीतों हो ड्रेतों है कर बोड़ाविर कायमानी शाप में बूतिरी मोलाविरी वहाँ हाँ हाँ नासी फगत जीवानी जीफीशन मानक हिसकत त sha जीफळीशन लो में को इवर पाणी घरी खती है नानि बाई, सरवर पर खड़ी खड़ी भी लाब कर रही है इतने में क्या देखा सामने एक सुवड सूटा तोता बेठा था नानी बैने का रे तोते तू तो मेरे धरम का वीर है तू तो जड़ा देख मेरा वीरा आ रहा है या नहीं आ रहा है और जैसे ही तोते को कहा तो तोता क्या जवाब देखता है अरे सुवा बेठो अरे सुवा थो तो धरमा को वीर देख सावरिया ने आपका जैसे ही नानी भाई ने का अरे सुवर्ट अरे तोते तो तो मेरे धर्म का भी रहे जरा बता तो सही मेरा सावरिया आ रहा है नहीं आ रहा है और तोतन तोते ने का नानी अरे तेरा भाई आ रहा है तेरा भीरा आ रहा है और देखते ही देखते भगवान गाठ में हाथ में गाठ में हुए दोर पे हुए आ रहे हैं नानी भाई के पास ये सावरिया है बरे सावरिया से पेखी जैसे ही भगवान को देखा तो नानी इतनी प्रसन हुई इतनी प्रसन हुई साथ में राधा रुक्मणी से नानी पूस्ती है कि आप कहा जा रहे हो किस के पावने आए हो राधा रुक्मण ने का कि हम नर्शी जी के पावने आए है और मायरा लेकर के आए है नर्शी जी महाराज के इतना कहना हुआ नानी भई दोड़ी दोड़ी गई और का सासु जी सासु जी मेरा भाई आ गया मेरा भीरा आ गया मेरा भीरा आ गया और देखते ही देखते नानी भाई एलान कर देती है सासु जी देखो मेरे फिहर का परिवार आ रहा है मेरा भाई आ रहा है इदर भगवान माहरा लेकर के जैसे ही आगमन करते है और नानी भाई क्या कहती है सहिल या मालू मौह नभी रो आयो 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 मैं बोलूँगा सहिल या मालू मौह नभी रो आयो सहिल या मालू मौह नभी रो आयो सहिल या मालू मौह नभी रो आयो इधर जैसे ही मायरा लेकर के भगवान आने लगे और नर्शी जी महाराज के पास जब भगवान गांट लेकर के पहुंचे तो नर्शी जी महाराज के सामने गांट आगे रखी नर्शी जी तो रूस गए कि लेजा तेरी गांट नहीं चाहिए अब आया है लाज गुमा के अब आया है समय बीतने के बाद अब भगवान गाट इदर रखे तो नर्शी जी उदर गुम जाएं अरे सामी मेले गाट ठड़ी अब पोटो फी इदर जाया और नर्शी ने तो सावलियो माढ या ही मन भगवान वना रहे पर नर्शी जी रूट रहे भगवान कहते नर्शी जी देखो तो सही में तुम्हार लिए माहरा लाया हो नर्शी जी ने का नहीं चाहिए माहरा ले जाओ भगवान ने का इतनी मुश्किल से के तो इतना रो रहा था गा रहा था लाया तो ले नहीं रहा और भगवान ने भी जब देखा कि ऐसे बादिले भक्तों का ऐसे रूसने वाले भक्तों का क्या करें तो भगवान भी जड़ गांट उठाते हैं और गांट कंदे पे रखी और धीरे धीरे भगवान चलने लगे नरसी जी ने सोचा अरे चालन ताको सावरियो जद गांट डीम उठाया अरे नरसी जी जान्यारे यो तो लायो ले जारे नरसी जी ने सोचा बड़ी मुश्किल से तो आएं और बिना करी ले जा रहें नरसी जी उड़ते हैं और भगवान के पिछे दोड़े और भगवान का बुगचा पकड़ लेते हैं अरे उभो रे रे सावरिया तम ठाडो रे वह आलग का ठड़ में और भगवान नरसी जी ने का प्रभू ये गांट तो मुझे दे जाओ मायरा भरनाएं भगवान ने का नरसी में तुमारे लिये थी तो आयाओ मायरा भरने के लिए और भगवान सब संतों को नरसी जी महराज के जब आंगन में आए भगवार सब संतों से मिलते हैं और नरसी जी महराज संकिर्तन कर रहे हैं रत्य कर रहे हैं अरे लारे लारे नरसी जी ने आगे सामलसा ये लारे लारे नरसी जी आगे सामलसा ये लारे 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 नरसी जी आगे सामलसा ये लारे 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 जिनतारे में मिन ये क्रवारी माढनुधि झीजे करें अर्वा scrolling के चोदी पुमाटना को इड साथ सिखाए रामजी जोड़ी जोड़ी कुमनरीआ लोगी जर्माली, चोड़ी तुमनरी आंडो की जावनी खुपरे रेता कमा गुपर भी मेय तेल, अन्यादी है, बुपरे का नया क्णियो की थान।